Hello student, welcome back my YouTube channel. आप सभी का हमारे YouTube channel Gaurav fourteen RUHS में एक बार फिर से स्वागत है। तो स्टूडेंट, आज हम बीएससी नर्सिंग को लेकर बात करने वाले हैं। बीएससी नर्सिंग पर बहुत बड़ा अपडेट जो मैं देने वाला हूं। तो बहुत सारे स्टूडेंट कल 28 तारीख का इंतज़ार कर रहे हैं कि 28 तारीख को उनके Allotment letter आएंगे और उनका Merit List आएगी या नहीं, इसी बारे पर हम बात करेंगे। तो स्टूडेंट, आज की वीडियो में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, कल 28 तारीख को क्या-क्या होगा और कब क्या कितने बजे कुछ आएगा कि नहीं RUHS की तरफ से, सभी पर बात करने वाले हैं। अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको सबसे पहले मिलेगा हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन। चलिए हम एक बार RUHS की वेबसाइट पर लेके चलता हूँ मैं आपको, फिर वहाँ से मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि सबसे पहले हम थोड़ा पैरामेडिकल पर फोकस करते हैं। देखो पैरामेडिकल की जो आपने देखा था यहाँ पे, सॉरी ये फार्मेसी है, हाँ पैरामेडिकल, पैरामेडिकल के Allotment letter 24 तारीख को जारी कर दिए गए थे। साथ ही यहाँ पर एक अपडेट आपको दिख रहा होगा, उनकी Merit List भी जारी कर दी गई थी। तो बहुत सारे बीएससी नर्सिंग स्टूडेंट लगातार कमेंट्स कर रहे थे, क्या सर इस साल Merit List नहीं आएगी? ऐसे ही पैरामेडिकल का सभी का सवाल था, क्या सर इस साल Merit List नहीं आएगी? तो RUHS ने अपनी वेबसाइट से Merit List और Allotment letter दोनों को जारी कर दिया है। तो इसी तरह हम बात करेंगे बीएससी नर्सिंग को लेके कि बीएससी नर्सिंग का भी कुछ इसी तरीके से रहेगा या फिर कुछ अलग होगा। को हाइड कर रखे हैं, इसमें क्लास ट्वेल्थ की परसेंट दी और इसको 89, भाई सबसे ज़्यादा रुचि शर्मा 89 जो मैंने बताया अभी था आप सभी को उसी टाइम, विकास नेत्रवाल 83। इस तरीके से ये थी भाई उसकी पैरामेडिकल की Merit List जो आप यहाँ से देख सकते हैं, है ना। टोटल इसी तरह से ये Merit List आ चुकी थी और इसमें बहुत सारे बच्चे थे, टोटल 4509 स्टूडेंट थे, साढ़े चार हज़ार के करीब। तो ये तो पैरामेडिकल का था, पर अब हम बात करेंगे बीएससी नर्सिंग की। तो बीएससी नर्सिंग का मैं आपको बता दूं, जो काउंसलिंग शेड्यूल डाला है RUHS ने, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं काउंसलिंग शेड्यूल फॉर नर्सिंग, तो इसमें 28 तारीख को आपको Allotment letter पब्लिक होने की बात की है कि इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन लिखा है सिर्फ, पर मैं आपको बता दूं आपकी 28 तारीख को कल Allotment letter जारी हो जाएगा। ये सबसे अच्छी बात है बीएससी नर्सिंग की। अब बहुत सारे स्टूडेंट बोले सर ये Allotment letter कब जारी होगा, तो ये कम से कम रात को आपके 11 या 12 बजे के बाद आएगा। जल्दी भी आ सकता है, पर मे भी जितना चांस है लेट ही आता है, क्योंकि पैरामेडिकल का अभी 11-12 बजे के करीब आएगा। तो ये तो रहा आपका Allotment letter को लेके कि हाँ आपके कल 28 तारीख को आ जाएंगे। इनकी आपकी लास्ट डेट रिपोर्टिंग की 6 तारीख रहेगी, अगर सब पैरामेडिकल की तरह होता है, जैसे उनकी 4 तारीख थी आपकी 6 तारीख रहेगी। साथ ही आपकी Merit List भी आ जाएगी, जिससे आपको पता चल जाएगा कि हाँ कितने स्टूडेंट के कितने कितने नंबर आए थे और कहाँ तक सीट मिलेगी। Merit List अवश्य आएगी, ये देख, ये ज़रूर जान लीजिए।
क्योंकि बिना Merit List के तो काउंसलिंग पर सवाल उठ सकता है कि काउंसलिंग में कुछ गड़बड़ी हुई है, इसलिए Merit List का आना बेहद ज़रूरी है। तो आप कल 28 तारीख को अपने allotment letter के साथ ही Merit List भी देख पाओगे। तो ये था BSc NURSING को लेके कि हाँ फाइनल हो चुका है, कंफर्म हो गया RUHS की तरफ से कि सब कुछ सही रहा तो आपके 28 तारीख को कल जारी कर दिया जाएगा। साथ ही आपको कॉलेज भी मिल जाएगी। तो आप अपनी कॉलेज का नाम कमेंट में ज़रूर लिखना, और जैसे ही allotment letter जारी होता है मैं आपको वीडियो के माध्यम से समझा दूंगा। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे आपको हर एक नोटिफिकेशन मिलता रहे वीडियो का। Thanks for watching this video. Please do like and subscribe this channel.